When Taplow says that I am yet to see somebody who doesn't like being liked, Frank immediately says, and I don't know anybody who doesn't use that for his own purpose. और मैं किसी ऐसे को नहीं जानता जो इस लाइकिंग को अपने उद्देश्य के लिए उपयोग नहीं करता। अर्थात एक और जहाँ हेडमास्टर हैं वो पसंद करवाया जाना पसंद नहीं करते, वहीं दूसरी ओर दुनिया में सामान्यतः लोग पसंद किए जाने पर उसका फ़ायदा उठाते हैं। Use for their purpose, to use for his own purpose, अपने उद्देश्य के लिए उपयोग करना। किस चीज़ का उपयोग करना? किसी के द्वारा यदि पसंद किए जा रहे हो तो उस व्यक्ति का फ़ायदा उठाना। Taplow further says, well it's natural sir, बहुत स्वाभाविक है। नेचुरल मतलब प्राकृतिक नहीं, नेचुरल मतलब स्वाभाविक। यहाँ पर वेल इट्स नेचुरल सर, ये बड़ा स्वाभाविक है, but not with Croak. Croak के साथ ये संभव नहीं है, क्रोक के साथ ये स्वाभाविक नहीं है। फ्रैंक कहता है mister Croak Harris, mister Croak Harris, देखो उसने आधा ही नाम लिया था मिस्टर क्रोक और रुक गया, तो फ्रैंक ने उसे पूरा किया mister Croak Harris. Taplow, yes mister Croak Harris, the funny thing is that in spite of everything I do rather like him. ये वाक्य बहुत महत्वपूर्ण है इस कहानी का, इस कन्वर्सेशन का। The funny thing is that in spite of everything I do rather like him. इस सेंटेंस को देखिए अच्छे से। फनी मतलब विचित्र, मैंने आपको बताया पहले, और फन माने आनंद, आमोद प्रमोद, लेकिन यहाँ पर विचित्र। The funny thing is that in spite of, in spite of एक फ्रेज है। इन स्पाइट ऑफ का मतलब होता है के बावजूद, के बावजूद। In spite of topping in the class I did not get admission in higher class. Class में टॉप करने के बाद भी मुझे हायर क्लास में एडमिशन नहीं मिला। कभी कुछ सिचुएशन ऐसी आती है। In spite of being very good footballer I could not get a place in the team. In spite of scoring a century in the previous match, my manager did not take me for the next match. In spite of मतलब के बावजूद। So the funny thing is that in spite of everything, सब कुछ के बावजूद, I do rather like him. ये सब कुछ मतलब क्या है? सब कुछ मतलब उनकी जितनी भी बुराइयां हों, वो डिसिप्लिनेरियन हैं, बहुत कड़े हैं, आखिरी दिन में ही रूल के अनुसार रिजल्ट देते हैं, ना कम ना ज़्यादा वाली बात करते हैं, ह्यूमन नहीं हैं।
और न जाने क्या क्या उनमें ऐसी बातें हैं जिससे कई लोग खुश नहीं रहते, लेकिन I do rather like him, I like him, I rather like him, मैं बल्कि उन्हें पसंद करता हूं। And do rather like him क्यों हो गया? डू जो है वो जोर देने के लिए है, लाइक क्रिया है, like is a verb, I like him, I do like him मतलब मैं बिल्कुल पसंद करता हूँ, बहुत पसंद करता हूँ। डू मतलब उसमें जोर देना, मैं पसंद करता हूँ। I like mangoes, I do like mangoes, अरे मैं मैंगो तो बहुत पसंद करता हूँ। तब डू शब्द का उपयोग अलग से होता है, ये डू अलग है, इसका उपयोग अलग है। तो ये दूसरा उपयोग आप डू का देख रहे हैं, तो I do rather like him. इस सब कमियों के बावजूद, ये सब बातों के बावजूद सर मैं उन्हें बहुत पसंद करता हूँ। I can't help it. Can't help it मतलब हेल्प करना मतलब मदद करना, मैं मदद नहीं कर सकता मिस्टर क्रोक की, नहीं, मैं इस मामले में अपनी मदद नहीं कर सकता। मतलब उनमें कितनी भी खामियां हों, मैं उन्हें इज्जत देने से अपने को रोक नहीं सकता। I cannot stop respecting him, I cannot stop liking him, I can't help it. तो हेल्प का मीनिंग यहाँ आपने देखा, दूसरा मीनिंग है। आई, मैं, मैं अपने को मदद नहीं कर सकता, मतलब मैं अपने को रोक नहीं सकता। किस बात से? क्रोक को, मिस्टर क्रोक को पसंद करने से रोक नहीं सकता। And sometimes I think he sees it and that seems to shrivel him up even more. और कई बार, समटाइम्स मतलब कई बार, वो देखते हैं, महसूस करते हैं, मेरी लाइकिंग को महसूस करते हैं, मेरी लाइकिंग को समझते हैं, देखते हैं, और ऐसा लगता है, सीम मैंने मतलब आपको बताया था, ऐसा महसूस होना, और ऐसा महसूस होता है कि इसीलिए वो और अपने शेल में चले जाते हैं और अपने, अ, एक कड़े उसमें, अ, जो नट होता है उसके अंदर चले जाते हैं, सिकुड़ जाते हैं, क्योंकि वो जो लोग लाइक करते थे उनको वो पसंद नहीं करते, और मैं उनको लाइक करता हूँ, शायद उनको ऐसा मालूम भी है कि मैं लाइक करता हूँ, और इसलिए वो ही श्रिवेल्स अप। फ्रैंक कहता है I am sure you are exaggerating. To exaggerate मतलब अतिशयोक्ति करना, बढ़ा चढ़ा कर बताना, ज़्यादा बताना। एक घटना हुई, उस घटना को बहुत बढ़ा चढ़ा के बता रहे हैं, अरे यार you are exaggerating the story.
किसी टीचर ने एक बच्चे को डांटा, बच्चे के मित्र ने घर में जाके उसमें और मसाला लगाकर और बोलना शुरू किया और बढ़ा चढ़ा के बता रहा है, ऐसा मारा और ऐसा मारा और ऐसा किया ऐसा किया। तो जिसकी पिटाई हुई, he can say you are exaggerating, तुम अतिशयोक्ति कर रहे हो, तुम बढ़ा चढ़ा के बता रहे हो, व्यर्थ में तिल का ताड़ बना रहे हो, बढ़ा रहे हो। तो फ्रैंक कहते हैं भाई तुम ऐसा जो सब बोल रहे हो, मुझे पूरा विश्वास है कि तुम अतिशयोक्ति कर रहे हो, तुम कुछ बढ़ा चढ़ा के बोल रहे हो। टॉपलो कहते हैं no sir, I am not, मैं अतिशयोक्ति नहीं कर रहा हूं, मैं सच्चाई बता रहा हूं। In form the other day he made one of his classical jokes. In form, form मतलब grade, class. In form the other day, दूस एक दिन, the other day को दूसरे दिन नहीं बोलते, the other day मतलब एक दिन। The other day I fell down on the road मतलब एक दिन मैं सड़क पे गिर गया था। The other day you met me, you told me about our school. एक दिन तुम मुझे मिले थे और तुमने अपने स्कूल के बारे में बताया था। So the other day you came the other day to me, तुम एक दिन तो आए थे, कुछ दिन पहले ही तो आए थे, एक दिन आए थे तुम। So the other day he made one of his classical jokes. उन्होंने एक बड़ा एक जोक सुनाया, और क्लासिकल जोक मतलब एक थोड़ा सा आ, सस्ता नहीं, लेकिन बारंबार जिसको बोला जाए, उसको उन्होंने सुनाया। Of course nobody laughed because nobody understood it. कोई हंसा नहीं क्योंकि कोई समझा नहीं। अंडरस्टैंड का पास्ट टेंस है अंडरस्टूड, लाफ माने हंसना, नोबडी लाफ्ड, नो कोई हंसा नहीं। उन्होंने जोक सुनाया, कोई हंसा नहीं क्योंकि कोई समझा नहीं। इंक्लूडिंग my self, मैं भी नहीं समझ पाया। My self included, मैं भी उसमें शामिल हूं जो हंस नहीं पाया। टू इंक्लूड मतलब शामिल होना, शामिल करना, तो मैं भी उसमें include. Still I knew he would mean it as funny. Still मतलब फिर भी, फिर भी मुझे मालूम था कि he would mean it as funny. उनके अनुसार ये जोक एक फनी जोक था, ये जोक एक विचित्र जोक था। सो आई लाफ्ड, इसलिए मैं हंस दिया क्योंकि उनके अनुसार वो एक फनी जोक था। तो यदि मास्टर साहब पूरे मूड में एक जोक सुना रहे हैं और उनके अनुसार यदि फनी जोक है तो मास्टर साहब अपेक्षा करते हैं कि क्लास के बच्चों को हंसी आए। अब हंसी तो आ नहीं रही थी, पर फिर भी हंस दिए मास्टर साहब की इज्जत रखने के लिए। कई बार होता है ना क्लास में ऐसा दृश्य, तो बिल्कुल वही बात यहाँ हुई कि फिर भी मैं हंस दिया। I laugh out of ordinary common politeness and feeling a bit sorry for him for having made a poor joke. अब मैं हंसा क्यों? उसका कारण बता रहा है। और कारण बता रहा है, वो कहता है कि कॉमन पोलाइटनेस में, पोलाइटनेस, पोलाइट मतलब विनम्रता, एक विनम्रता के तहत, जैसा मैंने भी आपको कहा, क्लास में कोई जोक सुना रहे हैं एक शिक्षक, और शिक्षक के अनुसार वो जोक में हँसी आनी चाहिए, पर आपको ना जोक समझ में आया ना हँसी आ रही है, फिर भी आप शिक्षक की बात रखने के लिए हंस देते हैं। तो वो क्यों हंसते हैं? पोलाइटनेस के कारण। इसलिए हंसते हैं शिक्षक की इज्जत रखने के लिए। तो इसलिए कॉमन पोलाइटनेस, एक पोलाइटनेस, एक विनम्रता के लहजे मद्देनजर, and feeling a bit sorry for him, और उनके लिए थोड़ा सा सॉरी महसूस करते हुए कि अरे देखो जोक सुनाए बेचारे और किसी को हँसी नहीं आ रही है, चलो मैं हंस दूं, उनकी इज्जत रखने के लिए। For having made a poor joke, और उनका जो जोक था वो पुअर था, लेकिन फिर भी उनकी इज्जत की खातिर, और वो अपेक्षा कर रहे थे कि लोगों को हँसी आएगी, मैं हंस दिया। Now I can't remember what the joke was, मुझे अब याद नहीं आ रहा है कि जोक क्या था। Now I don't remember, अब तो मुझे याद नहीं आ रहा जोक क्या था। But suppose I make it, लेकिन मैं बना लेता हूँ। Now you laugh, कल्पना करिए मैंने जोक बना लिया, अब आप हंसिए। ऐसा कह के वो फ्रैंक सर को बोलता, अब आप हंसिए, और उस पर फ्रैंक हंस देते हैं। तो पूरा इस पैराग्राफ में टॉपलो बता रहा है कि मेरे को बहुत पसंद है टीचर, ये सब उनकी जो आदतें हैं जिसके बारे में मैंने अभी आपसे बात की, उसके बावजूद मुझे पसंद नहीं, इतने पसंद हैं कि कभी-कभी वो जोक सुनाते हैं, क्लासिकल जोक्स बार-बार जिसको सुनाते हैं, तो उन्होंने सुनाया, पसंद नहीं आया, समझ में नहीं आया हमको, लेकिन टीचर की इज्जत रखने के खातिर मैं भी हंस दिया। हाँ, सपोज I make it, यदि मैं बनाऊं तो आप हंसेंगे ना, now you laugh, आप हंसिए। ऐसा कह के उसने फ्रैंक सर को कहा प्लीज हंसिए, you laugh sir, तो फ्रैंक हंस देते हैं। अब फ्रैंक किस बात पे हंसते हैं? फ्रैंक हंसते हैं जिस ढंग से टॉपलो पूरी कहानी सुना रहा था और जिस ढंग से उन, उसने कहा कि टीचर की, अपने हेडमास्टर की इज्जत रखने के लिए सर हम हंस देते हैं, उस पर फ्रैंक को भी हँसी आई। और साथ ही टॉपलो ने उनसे अनुरोध भी किया कि आप हंसिए अब।
जोक पर समझ लीजिए, मैंने एक जोक सुना दिया आपको, हंसिए। तो टॉपलो, तो फ्रैंक उसकी प्रतिक्रिया में हंसते हैं। इस पर टॉपलो कहता है in a gentle throaty voice, जैसे कि उसके हेडमास्टर क्रोक हैरिस बोलते थे, जेंटल थ्रोटी वॉइस, उसी आवाज में, यानी फिर से उनको क्या करते हुए, शब्द क्या था, इमिटेट करते हुए, कॉपी करते हुए, उनकी नकल करते हुए, फिर से इमिटेट करते हुए क्रोक हैरिस जैसे तरीके से उसने कहा। यदि हंसते तो वो क्या कहते क्रोक हैरिस उसको, Tuplow you laughed at my little joke, तुम मेरे जोक पर हंसे हो। आई नोटिस, मैंने देखा तुमको हंसते हुए। टू नोटिस मतलब दिखाई देना, नजर में आना, ध्यान जाना। I notice some change in you, I notice some change in you. I see a notice on the board अलग शब्द है, वो सूचना है। नोटिस का अर्थ सूचना, नोटिस बोर्ड यानी सूचना पटल, सूचना का बोर्ड। यहां पर टू नोटिस मतलब ध्यान जाना, ध्यान देना, ध्यान खींचना, नजर पड़ना। तो यहां पर यदि टॉपलो उस जोक पे हंसता जैसे कि फ्रैंक हंसे, तो टॉपलो नकल करते हुए बताता है क्रोक हैरिस क्या कहते। वो कहते Tuplow you laughed at my little joke, तो मेरे छोटे से जोक पे हंसे हो, मैंने ध्यान दिया, मैंने देखा तुमको हंसते हुए, आई नोटिस, I must, तो मेरे इस छोटे से जोक पे हंसे, मेरा ध्यान गया इस पे। I must confess that I am pleased at the advance your Latin has made. I am pleased, खुश होना, टू प्लीज माने खुश होना। एक शब्द प्लीज है, please bring me a glass of water, मतलब प्लीज माने होता है कृपया, और यहां पर है प्लीज I look pleased, मैं खुश दिखाई दिया। टू प्लीज माने खुश करना क्रिया के रूप में। तो अब आप ये दोनों में देखिए अंतर शब्दों में, तो आपको कौन सा अर्थ कहाँ पर लेना है ये समझना होगा। जैसे हिंदी में भी ऐसे ही है, शब्दों के अर्थ बदलते रहते हैं, शब्द वही लेकिन अलग-अलग कंटेक्स्ट में यदि बोला गया है तो उसके अर्थ अलग-अलग होंगे, भले ही शब्द एक ही हो। ऐसे यहाँ पर प्लीज का अर्थ कृपया नहीं है, यहाँ पर है मैं खुश हुआ। I must confess, मैं स्वीकार करता हूँ। टू कन्फेस मतलब स्वीकारना, मैं स्वीकार करता हूँ that I am pleased, कि मैं तुमसे खुश हूँ। किस बात पर? At the advance your Latin has made, जिस तरीके से तुमने लैटिन में प्रगति की है उससे मैं खुश हूँ। Since you so readily have understood what the rest of form did not, क्योंकि तुम इतने सरलता से, रेडिली, इतनी सरलता से तुम मेरी उस बात को समझ गए जो कक्षा के दूसरे लड़के नहीं समझे थे। तो मैं तुमने जो जो प्रगति की है लैटिन में, उसको मैं स्वीकारता हूँ, उसको मानता हूँ। Perhaps now you would be good enough to explain it to them. शायद, परहैप्स माने शायद। Perhaps I will not go tomorrow, शायद मैं कल नहीं जाऊंगा। I am feeling fever, perhaps I have viral fever and nothing else. मुझे फीवर लग रहा है, शायद मुझे केवल वायरल फीवर हो और कुछ ना हो। सो परहैप्स माने शायद। Now you would be good enough to explain. Good enough मतलब अब तुम इतने अच्छे हो गए होगे कि तुम इस जोक को एक्सप्लेन कर पाओगे, क्योंकि कक्षा के बाकी लोग तो नहीं हंसे और तुम समझ गए। कैसे मैं समझूंगा कि तुम समझ गए? क्योंकि तुम हंसे, पूरी कक्षा में तुम ही अकेले थे जो हंसे। तो तुम अब उनको एक्सप्लेन कर पाओगे, so that they too can share your pleasure, ताकि कक्षा के बाकी लोग भी तुम्हें जो आनंद मिला, प्लेजर माने आनंद, इस जोक में तुम्हें जो आनंद मिला वो कक्षा के बाकी लोगों के साथ भी शेयर कर पाओ। So that they too can share your pleasure. तुम्हें जो आनंद मिला वो दूसरों को भी शेयर कर पाओ, इसलिए तुम ना ये जोक को दूसरों को भी सुनाना। और मैं समझ गया, मैंने तुमको हंसते हुए देखा तो मैं समझ गया कि तुम मेरी जोक समझ गए हो। लैटिन में तुमने थोड़ी प्रगति की है, उसमें कुछ रहा होगा लैटिन शब्द का उपयोग। लैटिन एक भाषा है। जब ये बातचीत चल रही थी और टॉपलो ने क्रोक हैरिस the headmaster की नकल करते हुए इतना लंबा एक वाक्य फ्रैंक को बोला या बोल रहा था, उसी दौरान कुछ घटना होती है। Now the scene changes. The door up right is pushed open. दरवाजा खुल जाता है, राइट साइड का जो दरवाजा है वो खुल जाता है। देखिए ये इटैलिक्स में लिखा हुआ है और इटैलिक्स में जो लिखा है वो इस वार्तालाप का हिस्सा नहीं है। The door opens right up and Milly Croker Harris enters. To enter माने घुसना। मिली क्रोकर हैरिस अंदर आती हैं। She is a thin woman in her late thirties. Late thirties मतलब क्या होता है? थर्टीज माने क्या? तीस के बाद के जो अंक आते हैं उन्हें थर्टीज बोलेंगे। ट्वेंटीज माने क्या? ट्वेंटी के बाद जो अंक आते हैं twenty one, twenty two, twenty three up to twenty nine. ऐसे थर्टीज मतलब थर्टी वन से लेके थर्टी नाइन, फोर्टीज मतलब फोर्टी वन से लेके फोर्टी नाइन। तो इसको संक्षिप्त में ऐसा बोल सकते हैं। और लेट थर्टीज मतलब क्या? थर्टी वन, थर्टी टू, thirty three नहीं, थर्टी की सीरीज में आखिरी के जो दो तीन अंक हैं उसके आसपास उसकी उम्र है। तो लेट थर्टीज मतलब मान लीजिए सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस साल की उम्र थी उस महिला की। She is a thin woman in her late thirties, about thirty nine, thirty eight year old, rather more smartly dressed than the general run of school masters wives. Rather, फिर यहाँ वो ज़्यादा स्मार्टली ड्रेस्ड थी। जो स्कूल के सामान्यतः जो स्कूल के जो टीचर होते हैं उनकी पत्नियों से कुछ ज़्यादा ही वह स्मार्टली ड्रेस्ड थी। अर्थात यहाँ भी एक व्यंग कर रहा है टॉपलो या लेखक। उसका कहना है कि जो लेडी आई क्रोक हैरिस की वाइफ, वो कुछ ज़्यादा ही अच्छे से ड्रेस थी। सामान्यतया शिक्षकों की महिलाएं ऐसा नहीं रहती, शिक्षकों की पत्नियां। She is wearing a cape and carries a shopping basket. Cape क्या होता है? एक लंबा चोगा कपड़े के ऊपर पूरा जो ढक लेते हैं। तो she is wearing a cape and a basket, holding a basket. She closes the door and then stand by the screen watching Toplow. वो अंदर आती है, दरवाज़ा बंद करती है और आ, जो स्क्रीन है वहाँ, वहाँ से टॉपलो को देखती है और फ्रैंक को भी देखती है। It is a few second before they notice her. देखती है और दो तीन चार सेकंड बाद इन दोनों की नज़र उन पर पड़ती है। यानी पहले लेडी ने देखा, पहले मिली ने देखा, बाद में इनकी नज़र पड़ी। फ्रैंक कहता है कम अलोंग टॉपलो। उसकी नज़र तो उस समय पड़ी नहीं थी और वो जारी रखता है बातचीत और कहता है come along top. Come along मतलब साथ चलो, अलोंग मतलब साथ, एलोन नहीं, एलोन मतलब अकेला, और यह है along. Along with dal I take rice, दाल के साथ मैं राइस लेता हूँ। कम अलोंग विथ मी, मेरे साथ चलो। सो साथ, अलोंग मतलब साथ। Come along Toplow moves slowly above the desk. Desk के ऊपर से वो थोड़ा सा हिलता है। Do not be so selfish as to keep a good joke to yourself. और कहता है सेल्फिश मत बनो, सेल्फिश मतलब स्वार्थी। As to keep a good joke to yourself, अपने तक ही एक अच्छा जोक मत रखो। Come on दूसरों को बता दो यार, tell the other. He breaks off suddenly noticing Milly. अचानक आज जैसे बोलता है टेल the others, और आगे कुछ बोलने जा ही रहा था, डॉट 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 लगा है आप देखेंगे, मतलब आगे कुछ बोलने वाला था, उसी समय वो अपने को रोक देता, ही ब्रेक्स ऑफ, रोक देना। क्या रोक देना? अपनी बातचीत को, अपने वाक्य को। ही ब्रेक्स ऑफ सडनली, अचानक, नोटिसिंग मिली, मिली को देखते हुए अचानक वो अपनी बात रोकता। देखिए घटना बड़ी तेजी से हो रही है। मिली घुसती है, दरवाज़ा धीरे से खोलती हैं, बंद करती हैं और उसके बाद स्क्रीन से देखती हैं कि वो ये दोनों खड़े हैं, बात कर रहे हैं और बातचीत जारी है। इन लोगों की नज़र इस पर नहीं पड़ी है मिली पर, और उस दौरान दो तीन चार सेकंड हो जाते हैं और एक आध दो सेंटेंस भी बोल देता है। कौन? फ्रैंक। किसको? टॉपलो को। और इसमें बोलते हुए कहता है दूसरों को बता दो, और फिर नज़र पड़ती, ओ लॉर्ड, ओ भगवान, क्या हो गया। उसको लगा पता नहीं कब से मिली देख रही है, क्या क्या सुन रही होगी। उसके हस्बैंड के बारे में फ्रैंक भी बातचीत कर रहा है टॉपलो से, क्या क्या बातें उसने सुनी होगी, तो घबरा गया थोड़ा, ओ लॉर्ड, अरे भगवान क्या हो गया। और ऐसा घबरा के कहता ओ लॉर्ड, थोड़ा सा मन ही मन कहता है, जोर से नहीं बोलता, मन ही मन कहता है ओ भगवान। और फिर ऐसा ही टर्न्स क्विकली, वो मुड़ता है, and seems infinitely relieved at seeing Milly, और मिली को देख के थोड़ी राहत की सांस लेता है। इनफाइनाइटली मतलब बहुत ज़्यादा, जिसकी कोई सीमा नहीं। फाइनाइट मतलब निश्चित, इनफाइनाइट मतलब अनिश्चित क्वांटिटी में, भारी। रिलीव मतलब राहत मिलना, I am relieve, to be relieved मतलब राहत मिलना। I am relieved, मुझे राहत मिली ये सुनकर कि एक्सीडेंट में किसी को नुकसान नहीं हुआ। I am relieved to hear that no much damage is done to anybody in accident. I am relieved to hear that you have passed. तुम पास हो गए हो ये सुन के मुझे बड़ी राहत मिली। I am infinitely relieved, मुझे बहुत राहत मिली। तो यहाँ पे फ्रैंक को बहुत राहत मिली मिली को देखकर। फ्रैंक कहता है ओ हेलो। उसने किसको कहा? मिली को कहा। ओ हेलो। मिली ने कहा बिना किसी एक्सप्रेशन के, बिना कुछ चेहरे में भाव लाए, hello. She comes down to the side board and puts her basket on it. किनारे एक साइड बोर्ड था, वहाँ पे आ जाती है और अपना बास्केट वहाँ रखती है हेलो कहते हुए। टॉपलो कहता है moving up to the left of Frank, Frank के बाजू में जाते हुए कहता है विस्परिंग फ्रेंटिकली। टू विस्पर मतलब कान में कुछ बुदबुदाना, कान में कुछ कहना, उसको कहते हैं विस्पर। विस्परिंग साउंड, ऐसी जो आवाज़ होती है वो विस्परिंग साउंड, जिसमें शब्द से ही आप समझ सकते हैं विस्पर। तो कान में विस्पर कुछ किया, फ्रेंटिकली मतलब बहुत ज़्यादा घबरा कर, बहुत ज़्यादा घबराते हुए टॉपलो फ्रैंक के लेफ्ट में आता है, उसके पास जाता है और कान में कुछ बुदबुदाता है, कान में कुछ बोलता है। So he whispering frantically said something to Toplow. What did he say? Do you think she heard? क्या तुमको लगता है उसने सुना है? क्या क्या तुमको लगता है उसने सुना है? फ्रैंक सिर हिलाता है। Frank shakes his head comfortably, आराम से सिर हिलाता है और, और कहने की कोशिश करता, नहीं, नहीं सुना है। क्या चीज़ नहीं सुनी? सुनी कि कौन सी बात की हो रही? टॉपलो और फ्रैंक के बीच में जो बातचीत हो रही थी उसके बारे में टॉपलो मिली फ्रैंक से पूछता है कि क्या तुमको लगता है, क्या सर आपको लगता है कि मिली ने हम लोगों की बातचीत सुन ली है? और ऐसा कह पूछते हुए बहुत घबरा रहा है वो। Do you think she heard? Frank shakes his head comfortably. To shake मतलब हिलाना। He shook his head in negative. उसने ना के नजरिए में अपना सिर हिलाया। कंफर्टेबली मतलब बड़े आराम से, ना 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 ऐसा नहीं, बड़े आराम से हिलाया। Milly takes off her cape and hangs it on the hall stand. इस दौरान मिली जो है अपना केप निकालने में व्यस्त थी और उसको टांग रही थी। तब धीरे से पूछता है कि क्या मिली ने सुना तो नहीं ना? और वो कहता नहीं, नहीं सुना है। She was standing there, I think she did. अब फ्रैंक कहता है मुझे लगता है शायद थोड़ा सुना है। She was standing there quite some time. वो शायद काफ़ी देर से वहाँ खड़ी थी। ऐसा फ्रैंक कह रहा है टॉपलो को। जब टॉपलो ने उससे पूछा कि आपको लगता है उसने सुना है, तो फ्रैंक कहता है शायद थोड़ा सुना तो है। I think she did. Did what? Listen. I think she listened. She was standing there quite a time. ये बड़ी धीरे धीरे बात हो रही है। टॉपलो कहता है if she did and she tells him, there goes my remove. अब टॉपलो इतना घबरा जाता है कि वो कहता है यदि हम लोगों की बात को उसने सुना है और अपने हस्बैंड क्रोक को सुनाती है हमारी बातें, तब तो मेरा प्रमोशन गया, तब तो मुझे प्रमोशन मिलने वाला नहीं। There goes my remove, मेरा जो रिमूव था वो अब चला जाएगा, अब मुझे मिलने वाला नहीं। बहुत निराश हो गया टॉपलो, बेचारा बहुत घबरा गया, क्योंकि उसको डर था ये हेडमिस्ट्रेस की वाइफ अपने हस्बैंड को बता देगी तो फिर क्या होगा? बहुत डरने लगा। फ्रैंक कहता है नॉनसेंस। नॉनसेंस मतलब गलत बोल रहे हो तुम, इसमें जो तुम बोल रहे हो उसमें कोई आ, वो तथ्य नहीं है। Nonsense. He crosses to the fireplace. Fireplace विदेशों में जो बहुत ठंडे देश होते हैं वहाँ पे एक कमरों में एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे आग जला के आग तापी जाती है। आपने देखा होगा फायर प्लेस जैसा स्ट्रक्चर बना हुआ है, तो वो फायर प्लेस में आग जला के तापने के लिए बैठते हैं, कमरे को गर्म करते हैं। तो वो भी उसके पास चला जाता है। क्या कहते हो? नॉनसेंस। अरे तुम बेकार बातें कर रहे हो। नॉनसेंस मतलब तुम बेकार बातें कर रहे हो। ये बातचीत हो रही है तो Milly takes the basket from the side board. Milly basket उठाती साइड बोर्ड से जो टेबल के ऊपर रखा था और put the basket, Milly from the side board moves the table and put the basket on it, और अब टेबल पे रख देती है। पहले तो साइड बोर्ड में लाके रखी थी, उसके बाद उसने केप उतारा और टांगने लगी। इस बीच ये लोग बुदबुदाए फुसफुसाए और उसके बाद फिर वो मुड़ती है, टेबल को थोड़ा धक्का देती है, साइड बोर्ड से बास्केट निकालती है और टेबल पे रखती है। और अब मिली टॉपलो को कहती है, waiting for my husband, are you waiting for my husband, क्या तुम मेरे पति की प्रतीक्षा कर रहे हो? टॉपलो कहता है, moving down the left of the table, yes madam, अरे यस मैडम, हाँ प्रतीक्षा कर रहा हूँ। तो मिली कहती हैं, he is at the bursar's. Bursar देखिए बी कैपिटल में लिखा है, बर्सर इज द पोस्ट. बड़े बड़े स्कूलों में एक एडमिनिस्ट्रेटिव प्रशासनिक काम के लिए एक पोस्ट होती है जिसे बर्सर कहते हैं उस पोस्ट को। तो बर्सर इज ए पोस्ट, जैसे प्रिंसिपल होते हैं, हेड मास्टर होते हैं, ऐसी बर्सर की एक पोस्ट होती है। तो हेड मास्टर साहब बर्सर के पास गए हैं ऐसा वो कहती है। और हो सकता है there he might take some time, if I were you I would go. हो सकता है उन्हें वहां समय लग जाए और यदि मैं तुम्हारी जगह होती तो मैं चली जाती। अब देखिए यहाँ एक और बहुत कॉमन मिस्टेक जो हम लोग लेते हैं, if I were you, I के साथ वेयर है, प्रेजेंट टेंस में आई के साथ क्या लगता है? I am. Past tense में I was going, आपने सुना I was going, I was called, I was happy, I was I was worried, तो वॉज। लेकिन वेयर कैसे लग गया? ये इफ और आई जब साथ में आते हैं तो हमेशा वेयर लगेगा, वॉज नहीं लगेगा। यदि मैं प्रधानमंत्री होता तो, if I was the prime minister, ना, गलत।
यदि मैं सोता तो if I were sleeping if I was sleeping नहीं होगा, याद रखें। इफ़ और आई ये दो शब्द जब साथ में आते हैं तो वेयर के साथ आते हैं, यदि भूतकाल लगाना है तो। और इफ़ में हमेशा भूतकाल ही आए। If I were as tall as you are यदि मैं उतना ही ऊँचा होता जितने तुम हो I would have been a great basketball player if I were as tall as you are तो वेयर का उपयोग देखिए, यहाँ वॉज़ नहीं लग रहा है। तो आई के साथ वॉज़ भी लगता है वेयर भी लगता है, लेकिन अलग अलग स्थितियों में। नॉर्मल में वॉज़ लगेगा, लेकिन इफ़ के साथ यदि आई आया है, यदि तुम, यदि मैं प्रधानमंत्री होता, आप लोग लिखते हैं ना निबंध तो उसमें ऐसे ही रहता है if I were the prime minister तो उसका हिंदी अनुवाद होगा, यदि मैं प्रधानमंत्री होता तो और फिर आप क्या करते हैं उसको लिखते हैं। सो, यहाँ पे फिर देखिए if I were at your place यदि मैं तुम्हारी जगह होती मैं चली जाती। ऐसा मिली ने कहा टॉपलो को। क्योंकि टॉपलो ने कहा मैं वेट कर रहा हूँ सर का और मिली ने बताया कि सर तो बहुत लंबे समय से मीटिंग में है और मीटिंग चलेगी तो मैं तुम्हारी जगह होती मैं चली जाती। If I were you I would go इस पर टॉपलो क्या कहता है? डाउटफुली थोड़ी शंका के साथ कहता है। डाउट माने शंका, डाउटफुली मतलब शंका के साथ, टू डाउट माने शंका होना, डाउटफुली माने शंका के साथ। तो टॉपलो थोड़ा सा शंका के साथ कहता है he said most particularly I was to come. उन्होंने बड़ा ज़ोर दे के कहा था, मोस्ट पर्टिकुलरली उन्होंने खास कहा था कि वो आएँगे। मिली कहती है well why don't you run away for a quarter of an hour यदि ऐसा है तो आ, एक घंटे के लिए पंद्रह मिनट के लिए चले जाओ। क्वार्टर ऑफ़ एन आवर एक घंटा में कितने क्वार्टर होते हैं? चार क्वार्टर। हाफ़ कितने होते हैं? दो हाफ़ थर्टी थर्टी मिनट के। और चार क्वार्टर एक क्वार्टर में कितने मिनट? एक घंटे के साठ मिनट का एक क्वार्टर होता है पंद्रह मिनट। तो वो कहती हैं instead of saying that you go away for fifteen minutes she says you run away for quarter of an hour पंद्रह मिनट के लिए चले जाओ, भाग जाओ। रन अवे मतलब कहीं चले जाओ एंड कम बैक और फिर आ जाना। क्योंकि अभी तो उनको वहाँ बरसर के साथ मीटिंग में टाइम लगेगा। और ऐसा कहते हुए she unpack something from the basket वो अपने बास्केट से कुछ चीज़ खोलती हैं। अनपैक पैक करना और अनपैक करना, ठीक उल्टा, खोलना। पैक करना मतलब बांधना। आप जानते हैं अनपैक करना मतलब उसका उल्टा करना। ऐसा कहते हुए तो उसको काम करते हुए बोल रही हैं कि यदि मैं तुम्हारी जगह होती तो मैं चली जाती।
और तो टॉपलो कहता है, भाई उन्होंने तो बिल्कुल खास कहा था कि मैं आऊँगा, तुमको भी आना है। इस पर मिली कहती, ठीक है, यदि ऐसा कहा था तो चले जाओ अभी पंद्रह मिनट के लिए और फिर आ जाना वापस। मिली ऐसा कहती है और बास्केट से कुछ सामान निकालने लगती है तो टॉपलो बोलता है, कहीं वो मेरे पहले आ गए तो? कितना डर लग रहा है देखिए उसको, मतलब वो पूरी कल्पना कर रहा है कि मैं पंद्रह मिनट के लिए जाऊं और मेरे वापस आने से पहले कहीं हेडमास्टर साहब आ गए और पूछने लगे टॉपलो कहाँ है, तो फिर क्या होगा। और टॉपलो को तो वैसे ही रिजल्ट के कारण डर था ही, वो ऐसा कुछ भी नहीं करना चाह रहा था जिससे उसके रिजल्ट को से रिमूव या उसको पास ना करने की गुंजाइश वो छोड़ना नहीं चाह रहा था। वो नहीं चाह रहा था कि हेडमास्टर को कोई सा भी मौका मिले जिसके जिसके आधार पर कहीं मेरे को वो रोक दें, मेरा रिमूव ना हटाएं, तब फिर क्या होगा। तो टॉपलो तुरंत पूछता है, सपोजिंग, कल्पना करें, सपोजिंग, टू सपोज मतलब कल्पना करना, मानना। I suppose you are happy, मुझे लगता है तुम खुश हो, एक तो वो मीनिंग हुआ। एंड सपोजिंग मतलब मान लो, supposing I come late then what will happen, यदि मैं लेट आता हूं तो क्या होगा। तो टॉपलो कहता है supposing if he gets here before me, मेरे पहले यदि यहाँ आ जाए तो। He gets here, get का अर्थ यहाँ देखिए, यदि वो पहले आ जाएं तो, ये बोलने चाल की अंग्रेजी में ऐसा उपयोग होता है get. If he gets here what will I do. तो मिली हंसते हुए मुस्कुराते हुए कहती है, बहुत घबरा रहे हो, don't worry I will take the blame. Blame मने दोष, मैं सारे आरोप ले लूंगी, मैं सारे दोष ले लूंगी, मत घबराओ, मुस्कुराते हुए बोली। She takes a prescription out of the basket, और ऐसा कहते हुए वे बास्केट के अंदर से डॉक्टर का एक प्रिस्क्रिप्शन होता है ना, जिसमें वो दवाइयाँ लिखते हैं, पेशेंट को क्या-क्या लेना है, उसको कहते हैं प्रिस्क्रिप्शन। टू प्रिस्क्राइब मतलब किसी चीज़ के लिए आ, आ, निर्देशित करना। तो डॉक्टर जिसमें दवाइयों को लिखते हैं उसे प्रिस्क्रिप्शन कहते हैं, प्रिस्क्राइब से बना है, P R E S C R I B E, to prescribe. Doctor has prescribed three medicines, the medicines are written in this prescription. Doctor ने मुझे तीन दवाइयाँ लेने के लिए कहा है, वो दवाइयों के नाम उसकी इस प्रिस्क्रिप्शन में है। तो वो लेडी जो है मिली, वो प्रिस्क्रिप्शन निकालती है। और कब? जब टापलो कहता है कहीं वो मेरे पहले आ गए तो, तो मुस्कुराते हुए कहती चिंता मत करो, मैं अपने पे दोष ले लूंगी। और ऐसा कहते हुए वो प्रिस्क्रिप्शन निकालती है और फिर बोलती है I tell you what, तुम ऐसा करो, you can do a job for him, तुम एक काम कर सकते हो, एक काम करो, ये प्रिस्क्रिप्शन लो और दवाई की दुकान चले जाओ और ये दवाई लेके आ जाओ। उसमें जो टाइम लगेगा तुम्हारा समय भी गुजर जाएगा, बाहर घूम के भी आ जाओगे, और यदि वो मास्टर साहब आ भी जाते हैं वो नाराज़ नहीं होंगे क्योंकि तुम उनका काम कर रहे हो। You are doing some extra work for him, you are getting him medicine. और यदि फिर भी कुछ बोलेंगे तो मैं बोलूँगी, मैं अपने पर दोष ले लूँगी, I will take the blame on me. I tell you what, you can do a job for him, तुम एक उनके लिए काम कर सकते हो। Take this prescription, go to the chemist. Chemist मतलब दवाई की दुकान। केमिस्ट का संबंध केमिस्ट्री से नहीं है, याद रखेंगे। दवाई की दुकान में केमिस्ट रहते हैं, तो go to a chemist and get it made up. Taplow तुरंत कहता है ऑल राइट, उसे राहत मिली, खुश हो गया, क्योंकि वो डर गया था कि मिली मेरी बात सुनी है क्या, हम लोगों की बातें। यदि वो सुनी होती तो ऐसा सब नहीं बोलती, लेकिन उसको लगा कि शायद नहीं सुनी है, तभी वो टॉपलो के लिए एक सिंपैथी रख रही है और उसको पंद्रह मिनट घूमने के लिए मौका दे रही है। टॉपलो कहता ऑल राइट मिसेस क्रोकर, और toward the door up right, और ऐसा कहते हुए दरवाजे के आगे निकल जाता है। And with this, this play comes to an end. दरवाजे से उसका निकलना, वो निकलते हुए कितनी राहत की सांस लिया होगा सोच सकते हैं, क्योंकि कई तरह की चिंताएँ थीं उसके मन में, जो पूरी चिंता इस प्ले में दिखती है। और सबसे बड़ी चिंता थी कि उसे remove, will he get remove और नॉट, क्या उसको प्रमोशन मिलेगा कि नहीं। और उस चिंता में खलल डालने के लिए ये मैडम आ गई थी, क्योंकि उसको डर लगा कि मैडम ने सब बात सुन ली है जो मैं इनके बारे में, अपने हेडमास्टर के बारे में या उनके हस्बैंड के बारे में बोल रहा था। लेकिन जैसे ही देखता है कि मिली उसको मदद कर रही हैं, प्रिस्क्रिप्शन दे के उसको बाहर घूमने की गुंजाइश दे रही हैं, और कहीं हेडमास्टर पहले आ गए तो अपने ऊपर दोष लेने की जिम्मेदारी ले रही हैं, मतलब उन्होंने कुछ सुना नहीं है। और वो राहत की सांस लेते हुए बाहर निकल गया। इस प्रकार ये प्ले यहाँ खत्म होता है। With this, this play comes to an end here.